चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा इफ एक्स का स्क्वायर प्लस में वाई का स्क्वायर प्लस में वन is equal to में two x, then the value of x cube plus में वाई की फाइव, यानी कि एग्जामिनर ने कहा एक्स की थ्री और वाई की फाइव, इन दोनों का सम बताना है आपको कि क्या होगा। तो देखिए एक तरीका तो ये है कि इसे फॉर्मूले में कन्वर्ट कर लीजिए, दूसरा तरीका है कि आप इसमें एज्यूमिंग वैल्यू रख लीजिए जिससे लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड बराबर होगी। हम दोनों तरीके से करेंगे। पहले भी मान लेता हूँ कि एक्स की वैल्यू मेरे पास वन है और वाई की वैल्यू मेरे पास जीरो है, तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू मेरे पास में क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। तो ये जीरो हो जाएगा, यानी वन का स्क्वायर वन प्लस में वन और बराबर में ये टू, यानी left hand side right hand side के बराबर आ रही है। तो यहाँ पर वैल्यू रख दें तो वन का क्यूब प्लस में जीरो की फाइव यानी कि वन। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन डी होगा, यानी कि डेल्टा, यानी कि वन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा। नहीं करना इस तरह से सॉल्व तो इस तरह से कर सकते हैं, एक्स का स्क्वायर प्लस में वन का स्क्वायर, क्योंकि इसका स्क्वायर करेंगे तो या क्यूब करेंगे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वन को जितनी बार मल्टीप्लाई करते हैं वन ही आता है, माइनस का टू एक्स प्लस में वाई स्क्वायर बराबर में जीरो हो जाएगा। तो ये देखिए ये क्या होगा, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर और माइनस टू ए बी, तो ये एक्स माइनस का वन का ये आपका होल स्क्वायर हो जाएगा प्लस का वाई का स्क्वायर हो जाएगा बराबर में जीरो। तो इसको मैं जीरो से कंपेयर करूँगा तो एक्स माइनस का वन बराबर में जीरो हो जाएगा, एक्स is equal to में वन हो जाएगा, सेम वाई का इस वाई is equal to में कितना हो जाएगा आपका जीरो, क्योंकि जब मैंने इसे एक्स माइनस का वन का होल स्क्वायर बराबर में जीरो के बराबर लिखा, उधर इस रूट जाएगा, ये स्क्वायर उधर जाएगा तो जीरो ही होगा, तो एक्स माइनस का वन बराबर में जीरो होगा, तो एक्स is equal to में क्या होगा मेरे पास वन होगा। यानी कि मैं यहाँ से वैल्यू निकाल कर इस वैल्यू को यहाँ पर रखूँगा तो ये वन का क्यूब वन होगा प्लस में जीरो का फाइव यानी जीरो होगा, यानी ऑप्शन जो डी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।